SinghamAgain के ट्रेलर ने भाई बना दिया रिकॉर्ड। मैं खाली यूट्यूब की बात कर रहा था, AjayDevgn फिल्म्स को तो मैं मतलब वो भी अगर काउंट कर, कर लूँ तो भाई JioStudios और ReliancEntertainment को मिला के ही 50 मिलियन के करीब हो गया भाई इनके व्यूज़ इतने जल्दी। मतलब अभी फिल्म को यार कितने बजे आया था ट्रेलर? 1 बजे ना, 1 7 8 9 10 11 12 1, अभी भी भाई अभी 24 आवर्स होने को है। और ये मत भूलो अक्षय कुमार के इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर मिला के नहीं बोल रहे हम, डेफिनेटली पोस्टर आएगा बहुत जल्दी। 1 बजे या डेढ़ दो बजे 24 घंटे में कितने हुए, क्या सारे प्लेटफॉर्म्स मिलके 100 मिलियन प्लस हुए या नहीं, वो वाला भी आ जाएगा, देख लेना, गारंटी बोल रहा हूँ। पोस्टर तो आएगा। क्या तगड़ा रिस्पॉन्स मिला है भाई SinghamAgain के ट्र-, ट्रेलर को, आउटस्टैंडिंग। ये मत भूलो भाई 5 मिनट का बड़ा ट्रेलर है, और जब जितना बड़ा वीडियो होता है ना उसके चांसेस कम होते हैं व्यूज़ के। लोगों ने तो देख लिया भाई ट्रेलर, और लोग तो ये तक बोल रहे कि यार 5 मिनट ख़त्म कैसे हुए समझ में भी नहीं आया। एक बात तो मैंने देखा है, ट्रेलर कट जो RohitShetty कुछ लोग बोलते रहते ना भाई ट्रेलर कट ट्रेलर कट, एक बात बोलूँ भाई फिल्म तो बड़ी है और 5 मिनट के ट्रेलर में चलो ठीक है इन्होंने एक बेसिक स्टोरी प्लॉट दिखा दिया, और कोई भी फिल्म में बेसिक स्टोरी और प्लॉट दिखा दिया जाता है भाई बहुत सी फिल्मों में। और जब कॉप यूनिवर्स, स्पाई यूनिवर्स टाइप की फिल्में होती है ना, उनको यार ऑलमोस्ट पता होता है कि क्या होने वाला है। आप देखो जैसे स्पाई यूनिवर्स होता है, कोई एजेंट है, उसका कोई काम है और वो जीतने ही वाला है, सबको पता है एंडिंग क्या है। तो ये इतना कुछ बड़ा नहीं इन लोगों ने गुनाह नहीं कर दिया कि भाई ये दिखा देना नहीं चाहिए था, वो दिखाने, ज्ञान पेलने वाले तो आ जाएंगे भाई, ये नहीं दिखाना था, वो नहीं दिखाना था। भाई एक बेसिक प्लॉट तो वो वैसे भी दिखाने ही वाले थे ना। चलो ठीक है 2-3 मिनट का भी ट्रेलर होता तो वो उनको उतना तो दिखाना पड़ता ना कि ArjunKapoor ने किडनैप किया है KareenaKapoor को, वो तो नहीं तुम छोड़ते, तो फिर बाद में भी तुम ये बोल देते, फिर 2-3 मिनट का भी ट्रेलर होता तो नहीं नहीं भाई ये तो स्टोरी ही दिखा दी। भाई मूवी दिखानी तो पड़ेगी ना स्टोरी वाइज, ऐसा तो नहीं है कि भाई कुछ बहुत ज़्यादा। देखो बहुत सी जब कॉप यूनिवर्स इस टाइप की कोई फिल्में होती है ना, ये कोई सस्पेंस थ्रिलर ड्रामा तो नहीं है कि भाई सब कुछ दिखा दिया, विलन मतलब कोई खूनी दिखा दिया एंड ऑल। ये कोई हॉरर कॉमेडी या हॉरर फिल्म तो है नहीं कि भाई इन्होंने सीक्रेट रिवील कर दिया। ये एक अब सिम्बा का ट्रेलर, चलो सूर्यवंशी, पता नहीं था कि क्या होने वाला था, मूवी तो चली थी ना भाई। ऐसी जो फिल्में होती है ना कॉप यूनिवर्स और स्पाई यूनिवर्स, इसमें ना आप ये नहीं बोल सकते यार ये नहीं दिखाना था। हाँ ये थोड़ी दिखाया कि कोई अगर सच में इन कैरेक्टर्स में से कोई विलन होगा तो, बात को समझो यार। और इतना बड़ा ArjunKapoor का जो कैरेक्टर दिखाया है, अगर हम एक सेकंड के लिए ये मान के चले कि इन लोगों ने रामायण को सिंबोला, सिंबॉलिक वे में दिखाया है, बट क्या 100% रामायण दिखाएंगे? आधुनिक रामायण का भी तो ये कर सकते कि भाई इसमें कोई ना कोई विलन निकला तो क्या पता। इन्होंने ये थोड़ी बोला है कि इट्स टोटली रामायण।
Film based on film is symbolically दिखा रहे हैं ना ये लोग, तो ज़रूरी नहीं ना भाई कि कोई हो सकता है ट्रस्ट वर्दी कोई विलन निकले, ऐसा भाई हो सकता है भाई। तो आप ये नहीं, और एक बात याद रखना, जब आप तेलुगु तमिल फिल्में देखते हो, जब ओजी एक्टर्स आ जाते हैं भाई, जो प्रेडिक्टेबल स्टोरी के साथ आते हैं और वो फिल्में तहलका मचा देती है, आप तो उनकी स्टोरी भी देखो कभी कभी दिखाई जाती कि ऑलमोस्ट दिखाई जाती कभी कभी ट्रेलर्स में ही, कुछ फिल्मों की दिखाई जाती, तब भी वो फिल्में चलती। क्यों चलती है भाई? उसके पीछे एक लॉजिकल रीज़न होता है कि भाई वो एक स्टाइल होता है। अब यहाँ पे भी इन लोगों ने अच्छा, रोहित शेट्टी ने सबका स्वैग अच्छा इस्तेमाल किया है भाई। तो भाई मुझे कोई भी डाउट नहीं है कि ये फिल्म बहुत तगड़ा चलने वाली, इसमें कोई शक नहीं है। क्योंकि देखो आप देखो कुछ फिल्में होती है तेलुगु, उनकी स्टोरी बहुत सिंपल सी वो चल जाती है, तो ऐसा ही रहता है भाई। हाँ, एनिमल मूवी आपने ध्यान से देखी होगी, वो एंड का ट्विस्ट को अगर आप छोड़ दो थोड़ा सा, एंड का ट्विस्ट, तो फिल्म बहुत बेसिक प्लॉट थी, सिंपल वाइज चल रही थी चल रही थी, एंड के ट्विस्ट ने सब कुछ फाड़ दिया। तो यहाँ पे सलमान का भी तो ट्विस्ट आएगा ना। देखो अलग होता है भाई, इतना जल्दी आप नहीं रिएक्ट कर सकते कि यार सब कुछ दिखा दिया, ऐसा भी हो सकता है कि बहुत कुछ नहीं दिखा। देखो इन्होंने सब कुछ दिखाया, क्या दिखाया, सबकी एंट्री दिखा दी ना, सबका एक तो हाँ ठीक है सब कैमियोज की, अब वो एक्चुअली हो सकता है कि वो ज़्यादा कैमियोज ना हो, मतलब कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट में, हाँ ये थोड़ी पता है हमें कि वो कब आएंगे, सबके कैमियोज भले ही आएंगे लेकिन कब आएंगे वो थोड़ी पता है। इन्होंने दिखा दिए कैसे आएंगे, चलो ठीक है मानता हूँ, वो कुछ लोग बोलेंगे वो गलत भी है, मुझे नहीं लगता, ये स्टाइल है भाई रोहित शेट्टी का वो। और स्टोरी बता दी, स्टोरी बता दी भाई। कॉप यूनिवर्स और स्पाई यूनिवर्स में आप क्या बोलोगे, वॉर मूवी को छोड़ दो ऋतिक के, वो एक खतरनाक फिल्म थी। मैं स्पाई यूनिवर्स में अगर किसी फिल्म को मानता हूँ, वॉर को मानता हूँ, जो पार्ट वन थी, वो सच में अनप्रेडिक्टेबल थी। टाइगर का वो वाला एंगल जो प्लास्टिक सर्जरी हुआ भाई, वो बाप लेवल था। वो एक ऐसी फिल्म थी वो जो प्रेडिक्ट नहीं कर पाते थे। वरना एक था टाइगर, टाइगर जिंदा है, वो नर्स वाला सीन, वो नर्स को तो बचा नहीं वाला था। तो बहुत सिंपल है, उसके भी ट्रेलर में इन लोगों ने सब कुछ दिखा दिया था भाई। पठान में भी यार आपको पता था कि भाई जिम विलन है, शाहरुख का कैरेक्टर एंड ऑल, कैसे बोल सकते हो यार कि ऐसे फिल्मों में होता है भाई कॉप यूनिवर्स और स्पाई यूनिवर्स में। सिम्बा तो पता था वो टेम्पर वाला एंगल, बट सूर्यवंशी में भी सब कुछ दिखाया था। तो मैं उतना ज़्यादा नहीं कंप्लेंट करूंगा उस एंगल को लेके। अब आते हैं भाई मेन मुद्दे पे, हालांकि बहुत बड़ा हो गया यही वीडियो, बट चलो ज़रूरी था, जो हेटर्स है उनको जवाब देना ज़रूरी था। एंड बाय the way आज वो तीसरे वाले चैनल पे रोस्टिंग वीडियोस आने वाले हैं, तो चलो ज़रा इंतज़ार करना, वक्त मिलेगा तो डेफिनेटली आएंगे। अब बात करते हैं शक्ति शेट्टी नाम है ना भाई, कुछ लोग बहुत बड़े भौंक रहे भाई दीपिका के कैरेक्टर को लेके। एक बात याद रखना, Deepika is a lady luck, okay, चाहे वो आप कल्कि हो, पठान हो, जवान हो, भाई देखो वो जिस फिल्म में एंट्री मार देती है वो कलेक्शन वाइज तो हो जाता है, तो बराबर है। दूसरी बात ये हो गया लेडी लक। और कुछ लोगों का भौंकना ये है कि भाई उसने ओवर एक्टिंग की, भाई उस उसको एक्टिंग नहीं आती ये तो मत बोलो। और दूसरी बात जो लोग बोल रहे हैं उसने ओवर एक्टिंग की, अबे उसको बोला है उस कैरेक्टर को करने को वैसा, उसको क्या आती नहीं क्या नॉर्मल एक्टिंग? दीपिका के एक्टिंग पे डाउट करोगे आप? भाई वो एक्टिंग उसको, और वो कूल लगी क्या तुमको? क्या है वो बस वो कौन सा वो बेशरम रंग टाइप का ही देखना है क्या उसको? थोड़ा पुलिस वर्दी में आ गई तो सहन नहीं कर सकते क्या? सब कुछ तुम्हारे ठरक से के हिसाब से थोड़ी ना होगा भाई। हाँ क्यों इतना ज़्यादा भौंक रहे हो उसके नाम पे? भाई एक अलग वे में आया उसको, और लेडी सिंघम है। और मुझे पहले से पता था इसका, मुझे याद है, याद करो जब दीपिका का एक लुक आया था सबसे पहला वाला, मैं बोला था इसकी लैंग्वेज इतनी टपोरी होगी ना, देख लेना यार। बहुत बेहतरीन किया है रोहित शेट्टी ने कि मैंने जो प्रेडिक्शन उस टाइम पे किया था कि यार ये पक्का टपोरी एकदम अलग लैंग्वेज होगी इसकी, और भाई अच्छा लगा वो। और तुमको नहीं लगा, तुम्हारा प्रॉब्लम है भाई। लेडी सिंघम है, अरे सिंघम नहीं है मैं, लेडी सिंघम है मैं तो भाई वो एक लेडी सिंघम है यार, उस पर एक फिल्म बनने वाली, उसका एक अलग ही लेवल होगा यार। अब तुमको वो उसमें ओवर एक्टिंग लगी तो लगने दो, बर्नॉल लगा लो तुमको तो भाई फैमिली पैकेज भेज दूंगा मैं बर्नॉल का, क्योंकि भाई ये फिल्म को तुम रोक नहीं सकते, ये फिल्म को तुम्हारे औकात ही नहीं है रोकने की। जैसे गदर टू को तुम रोक नहीं पाए, एनिमल को तुम रोक नहीं पाए, सलार को तुम रोक नहीं पाए, भौंकने की कोशिश तुमने बहुत की कि भाई हम रोक लेंगे, नहीं रोक पाए। तुम सब जगह पे फेल हो चुके हो मिस्टर हेटर्स। दृश्यम टू के वक्त भी तुम भौंक रहे थे भाई। बार बार हारने से अच्छा है कि एक बार सपोर्ट ही कर लो। ओके, तुम्हारे प्यारे जवान को भाई स्त्री टू मूवी ने तोड़ा यार, हिंदी रिकॉर्ड तोड़ दिया। वर्ल्ड वाइड में तो वो कभी टॉप पे था ही नहीं जवान वो, क्योंकि वो दंगल, बाहुबली, के जी एफ, आर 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 के बाद ये पाँच नंबर पे आता था। नेट कलेक्शन में बाहुबली टॉप पे, आज भी के जी एफ टू है, चौदह सौ करोड़ याद है ना ग्रॉस बाहुबली का सारे लैंग्वेज में हज़ार करोड़ का नेट याद है ना, आज तक कोई नहीं तोड़ पाया भारत में। के जी F two, are are are, अब तो यहाँ पे कल किया गई चार नंबर पे और पाँच पे गई जवान तुम्हारी, वहाँ पे भी चार पाँच नंबर है, वो वर्ल्ड वाइड में भी पाँच नंबर, यहाँ पे भी पाँच या चार नंबर, बराबर है पाँच। और नेट में जो बहुत घमंड करते थे हिंदी में कि नहीं नहीं भाई इसको कोई नहीं हाथ लगा सकता हिंदी में, चालीस पैंतालीस करोड़ आगे गई है स्त्री टू अब हिंदी में, छः सौ पच्चीस करोड़ का नेट कलेक्शन हुआ है, तुम्हारा फाइव एटी करोड़ था। मैं हिंदी की बात कर रहा हूँ, हिंदी लैंग्वेज में खाली नेट। देखो घमंड करके कुछ नहीं है, किसी की निगेटिविटी फैल के भगवान तुम्हारी मारता है फिर <laughs> जिस तरीके से भाई तुम्हारा कलेक्शन टूटा है। तो भाई वो जो तुम्हारा हेट है ना, वो आप देखो तीनों भी जगह पे तुम हारे हो, चाहे वर्ल्ड वाइड हो प्रभास से हारे हो, नेट में हो हाँ, प्रभास से नहीं आमिर से भी हारे हो, नेट में हो सारे लैंग्वेज में वहाँ पे भी प्रभास से और यश से हारे हो, और नेट कलेक्शन में राजकुमार राव से हारे हो भाई <laughs> स्त्री टू श्रद्धा कपूर से हारे हो भाई। तो भाई देखो वो घमंड छोड़ दो, दूसरी बात, और भौंको मत दीपिका के नाम से। तुमको जो भी आज तक कलेक्शन दिया है ना तुम्हारे कॉर्पोरेट किंग को, वो दीपिका नहीं दिया है, दीपिका के बिना अंडा है वो।
करेक्ट है, क्योंकि चेन्नई एक्सप्रेस उस टाइम पे बोलो, अभी ये पठान बोलो या जवान बोलो, भले ही ये स्त्री से हारी है जवान, हारी हुई फिल्म है, बट दीपिका ने ही दिया है वो कैमियो में वगैरह कलेक्शन, वो लेडी लक है। तो अब तुम वापस भौंक रहे हो उस पर, तुम्हारी ही बंदी पे भौंक रहे हो तुम, क्योंकि वो उसके ही फैन होंगे, बाकी कौन भौंकने वाला होगा? उसके ही फैन हो सकते हैं, बाकी कोई नहीं हो सकता। अजय की फिल्म आई तो वही जलेंगे सबसे ज़्यादा। तो भाई वो रिक्वायरमेंट थी और उस कैरेक्टर ने फाड़ दिया। तो तुमको जितना बर्नॉल लगाना है लगा लो। She was looking, सच बोल रहा हूँ, वो एक तो डैशिंग तो लग ही रही थी, बट वो कॉमेडी फनी वे में अच्छी दिख रही थी, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि उसको सीरियस दिखाना चाहिए, वो जो दिखाया गया है वो सही दिखा है। आफ्टर ऑल वो RanveerSingh की वाइफ है, तो वो सिम्बा से, हालांकि वो सिम्बा के साथ नहीं है, I think वो TigerShroff के साथ उसकी जोड़ी बनेगी मुझे जो लगता है। बट मैं जो बोल रहा हूँ कि I love that, वो जो एंगल था ना उसका, वो मुझे मज़ा आ गया, पैसा वसूल था। एंड जब RohitShetty ने, मुझे याद है जब स-, आ, सिम्बा आई थी ना, नहीं सर्कस जब आई थी, उसका जो सॉन्ग था वो करंट लगा है जो भी कुछ था, उस टाइम पे जब उसने अनाउंस किया था कि लेडी सिंघम भी आ रही है, तो जब उसने दीपिका को इंट्रोड्यूस किया था ना, उसने शायद एक चीज़ बोली थी कि इसका कैरेक्टर कुछ अलग ही होगा, और तभी मुझे पता था अलग नहीं होगा, टपोरी होगा, टपोरी लैंग्वेज होगी। तो भाई अच्छी लैंग्वेज है, तुमको लगने दो भाई, मिर्ची लगनी लगी तो बहुत हो गया अब। हाँ ओके, वीडियो को शेयर मारो भाई जितना ज़्यादा हो सके। ये निगे, और तुम लोग भाई, तुम लोगों की वजह से भी सब कुछ होता है, तुम शेयर वेयर नहीं करते हो इन लोगों के, भाई उसने इसकी निगेटिविटी फैलाई, उसने की, तुम उन निगेटिव वालों को ही व्यूज़ देते हो, प्रॉब्लम तुम लोगों का भी है। यहाँ पे सुपर thanks super chat हम नहीं करते रिक्वेस्ट, तुम कभी सपोर्ट तो नहीं करते हो, तो एटलीस्ट शेयर तो किया करो वीडियो को।